नमस्कार दोस्तों, मैं सुंदरलाल पटेल, आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel SLP patel. आज हम बात करने वाले हैं tokan_tuhar_hath app जो Chhattisgarh सरकार ने लॉन्च किया है, उस ऐप के बारे से हम आज बात करते हैं। हम देखेंगे आज कि एक ही मोबाइल में कई प्रकार की अनेक लोगों का, कई लोगों का रजिस्ट्रेशन कैसे करें या token kaise kate, हम कैसे लॉगिन करें। एक मोबाइल में कई लोगों, क्या है, बहुत लोगों को मालूम नहीं है कि हमारे मोबाइल में तो हो चुका है, दूसरे का नहीं हो पाएगा। तो क-, देखते हैं आज हमारे इस वीडियो को। और हाँ, ध्यान रहे दोस्तों, एक किसान कोड में एक ही लोगों का हो पाएगा, लेकिन मोबाइल भले से वही रहे, लेकिन मोबाइल नंबर हर किसान कोड में अलग-अलग लगेगा। इस बात पर आप ध्यान देंगे। तो चलिए हम आज आपको दिखाते हैं कि एक ही मोबाइल से कैसे हम कई लोगों का token काट सकते हैं। तो चलिए अपने टॉपिक की ओर जाने से पहले एक प्यारा सा लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। यही हम आपसे आशा चाहते हैं। हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं टाइम निकाल कर। तो thank you दोस्तों। चलिए वीडियो की।
नमस्कार दोस्तों, अब हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ जाते हैं और tokan_tuhar_hath app पर क्लिक करके मैं tokan_tuhar_hath app पर आ गया हूँ। उस पर जैसे आते हैं रजिस्टर पर क्लिक करते हैं और अपना किसान कोड दर्ज कर देते हैं। जैसे मैं अपना किसान कोड यहाँ दर्ज करता हूँ और जानकारी देखे पर क्लिक कर देता हूँ। चलिए मैं कर देता हूँ, भर देता हूँ। चलिए किसान कोड दर्ज करने के बाद मैं जानकारी देखे पर क्लिक कर दिया। जैसे जानकारी देखे पर देख क्लिक करते हैं हमारे सामने खुलकर इस तरह आता है। तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर देखिए, यहाँ क्लिक पेंसिल का निशान है, वो उस पर क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देते हैं। जैसे उस पर मोबाइल नंबर दर्ज करने के बाद हमें ओ टी पी सेंड करे पर क्लिक करेंगे। तो चलिए मैं पहले अपना मोबाइल नंबर पूरा डाल लेता हूँ। चलिए आप अब ओ टी पी प्राप्त करें पर क्लिक, मैं ओ टी पी प्राप्त करने पर किया तो हमारे मोबाइल पर एक ओ टी पी आ गया पाँच अंकों का। तो चलिए मैं पाँच अंकों का अपना ओ टी पी डाल दिया और एक नया पिन बनाना है दोस्तों। यहीं पर यही आपको याद रखना है पिन, जो फिर से दोबारा कभी भी आप लॉगिन करोगे तो इसकी ही ज़रूरत पड़ेगा, फिर दोबारा आप रजिस्टर नहीं कर पाओगे। तो अब मैंने चलिए पिन भी बना दिया और जैसे पिन बनाने के बाद सक्सेसफुल होकर डैशबोर्ड आ जाता है, तो हम अपना token Kate पर क्लिक करके इस तरह से और जिस डेट में ले जाना है धान हमें उस डेट में काट कर हम अपना धान की मात्रा डालकर यहाँ चलिए देखिए, चलिए मैं धान का मात्रा डाल देता हूँ यहाँ पर और आगे बढ़ जाता हूँ। चलिए इसमें लिखा है बीस कुंटल तेरह किलो है तो बीस कुंटल जाएगा दोस्तों। मैंने यहाँ वहाँ कर दिया, इसमें फिर हाँ कर दो। फिर देखिए token नंबर हो गया, token कट गया। और token संबंधी जानकारी पर क्लिक करके अपना token हम यहाँ से पावती ले सकते हैं, वहाँ download कर सकते हैं और चाहे प्रिंट कर सकते हैं यदि आपके पास कंप्यूटर प्रिंटर है तो, और या तो नहीं है तो सेव करके किसी चॉइस सेंटर में जाकर आप प्रिंट करा सकते हैं। तो चलिए मैं और आगे की प्रोसेस आपको बताता हूँ, क्योंकि एक ही मोबाइल में कई कई लोगों का टो, टिकन, token kaise kate सकते हैं। तो देखिए हम उसके बाद सेटिंग में आएंगे अपना, और सेटिंग में आने के बाद app मैनेजमेंट पर क्लिक करते हैं। जैसे app मैनेजमेंट पर क्लिक करते हैं हमारे सामने इस तरह से देखिए ये app मैनेजमेंट पर जाना है। आपका सेटिंग में कहीं कहीं दूसरा जगह हो सकता है ना, तो app किसी में app लिखा रहता है तो app मैनेजमेंट पर क्लिक करने के बाद हमें जितना हमारे मोबाइल में app है वो सब हमारे सामने खुलकर आ जाएगा। तो अपना देख देख लेते हैं tokan_tuhar_hath app कहाँ पर है। तो मैं अपना ऊपर की ओर खसका के देख लेता हूँ पूरा, ताकि मेरा app कहाँ पर है। देखिए यहाँ पर आ गया tokan_tuhar_hath पर मैंने क्लिक किया और उसके बाद देखिए स्टोरेज यूसेज, तो स्टोरेज स्टेट पर क्लिक किया तो क्लियर डाटा कर देते हैं यहाँ पर देखिए, और उसके बाद फिर क्लियर कर देते हैं। उसके बाद हम फिर अपना app पर चले जाते हैं। जैसे हम अपना app पर जाते हैं, फिर क्लिक किया app पर देखिए, और उसके बाद देखिए फिर से हमें फिर से अपना नहीं दिखेगा वो अपना, फिर से लॉगिन या रजिस्टर करने के ऑप्शन फिर से आ जाता है। तो फिर किसी, किस दूसरे किसान का करना है, फिर उसके रजिस्टर पर क्लिक करके किसान कोड डालते हैं और जानकारी देखे पर फिर क्लिक कर देते हैं। चलिए मैं डाल देता हूँ फिर एक और अलग किसान का, ताकि आपको बता पाऊँ। अपना किसान कोड डालने के बाद मैं जानकारी देखे पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे करता हूँ फिर से ये रजिस्टर्ड, फिर से मोबाइल नंबर दर्ज करने के लिए बोलता है। तो फिर से मैं अपना मोबाइल किसी दूसरे कस्टमर का रहेगा तो फिर दूसरे कस्टमर का मोबाइल नंबर आपको डालना है, फिर सेंड ओटीपी पर कर देना है। फिर जैसे ओटीपी आएगा फिर आप वहाँ ओटीपी दर्ज करने के बाद फिर वही चार अंकों का फिर से बनाना, सभी को जितना भी रजिस्टर करेगा सभी को चार अंकों का ओटीपी करना पड़ेगा। फर्स्ट बार यदि आप रजिस्टर करोगे तो, तो ओटीपी डालने के बाद चार अंकों का ओटीपी ये हरदम याद रखना है आपको, क्या हर साल यही ओटीपी यही पिन के ज़रिए आप फिर से दोबारा लॉगिन कर पाओगे। तो इसको अच्छा से याद रख लेना और कहीं जगह लिख के रख लेना। और जैसे ही वो ओटीपी डालकर इसे भी रजिस्टर करने पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने फिर आगे की ओर चला जाएगा।
खुल कर सॉरी दोस्तों, ओटीपी गलत हो गया था, तो मैं फिर से दोबारा ओटीपी डाल देता हूँ। जैसे ओटीपी डालने के बाद देखिए फिर से खुल कर आ जाता है और फिर चाहे तो आप कर सकते हैं। यही प्रक्रिया आपको बार बार दोहराते रहना है, जितना कस्टमर करोगे उतना ही करोगे। फिर से ऐप मैनेजमेंट में आओगे, फिर अपना ऐप तुम्हारा हाथ पर क्लिक करोगे, tokan_tuhar_hath app पर फिर क्लिक करके फिर स्टोरेज पर क्लियर डाटा करना है, फिर क्लियर कर देना है। फिर आपका मेनू पर फिर से आपका ऐप पर जाना है। ऐप पर फिर जाकर फिर यही को इसी को बार बार दोहराना है। जितने कस्टमर को आप रजिस्टर करना चाहोगे एक ही मोबाइल से आप कर सकते हो, कि जितना चाहे उतना लोगों का रजिस्टर कर सकते हैं। देखिए मैं फिर एक, एक फिर से रज-, क्लियर डाटा करने के बाद फिर एक कस्ट-, कस्टमर का, उम, किसान कोड डाल के फिर आपको करने करके दिखा रहा हूँ। इस जैसे मैं फिर अपना किसान कोड डाल देता हूँ और जानकारी देखे पर फिर क्लिक करता हूँ, फिर हमारे सामने वही प्रक्रिया बार बार दोहराते रहना है। बार बार उसी को मोबाइल नंबर लगेगा अलग अलग और किसान पिन आपको अलग अलग बना लेना है, एक ही जैसा नहीं बनाना है। और फिर मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर हर रजिस्टर हर एक किसान कोड में, एक किसान कोड में एक मोबाइल नंबर लगेगा, इसको याद रखना दोस्तों। यदि आप एक किसान कोड है और एक किसान कोड में एक ही बार आप रजिस्टर कर पाओगे, एक ही बार कर पाओगे, दोबारा नहीं कर पाओगे। यदि दोबारा आप करोगे तो ऑलरेडी दिखा जाएगा या पूर्व में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर किया जा चुका है, ये सब दिखाएगा आपको। तो ये सब एरर देखने को मिलेगा क्योंकि एक ही बार होगा। तो चलिए मैं एक फिर मोबाइल नंबर डालकर आपको बताता हूँ आगे का प्रोसेस। फिर वहाँ जैसे नंबर डाल फिर दिखा, यहाँ पर देखिए लिखा है प्रविष्ट किसान कोड पूर्व में रजिस्टर कर चुका है। देखिए इसके, इसे मैं पूर्व में मतलब फिर एक बार इसको रजिस्टर कर चुका हूँ, ये दोबारा नहीं हो सकता दिखा रहा है। तो यदि आपको ऐसा दिखाए तो आपको फिर से ऐप पर जाना है, दोबारा क्लिक करके, और देखिए इसे ध्यान से देखना दोस्तों, तभी आप समझ पाओगे ना। वो देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन है आपके हमारे पास, रजिस्टर करें और नीचे पंजीकृत करें। तो देखिए पहले पर क्या है, हमने पहली बार भी किया था, आपको बार बार दिखाया, दो तीन झक का बताया हूँ कि रजिस्टर करें पर क्लिक करके नया रजिस्टर करें। तो हमें इस बार क्या करना है, पंजीकृत पर क्लिक करना है, क्योंकि हमें ये किसान कोड हमने पहली बार रजिस्टर कर चुके हैं और जिस समय रजिस्टर किया था उस समय जो चार अंकों का पिन बनाया था उसको अभी ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों। देखिए मैं ऊपर पर अपना फिर से किसान कोड दर्ज करता हूँ, जो हमने पहले एक बार कर चुका था, उसी किसान कोड नंबर को फिर डालेंगे। और जो पिन बनाया था तो उस पिन को हम नीचे पर यहाँ जहाँ पर लिखा है पिन दर्ज करें, उस पर फिर मैं अपना जो पिन बनाया था उसे डाल देता हूँ। उसको डालने के बाद लॉगिन करें पर देखिए पिन पहले दर्ज कर लेता हूँ मैं।
वेट करिए। चलिए मैं अपना जो पिन बनाया था उसे प्रविष्ट कर दिया और लॉगिन करे पर क्लिक करते हैं। यदि आप लॉगिन कर पर नहीं कर पाते हैं, भूल गए हैं, तो नीचे लिखा है देखिए पिन भूल गए हो तो, तो वहाँ पर आ जाकर आप फिर से फिर से नया आपने ओटीपी के द्वारा नया पिन बना सकते हैं। देखिए मैंने लॉगिन करके फिर से लॉगिन हो चुका हूँ। जैसे लॉगिन करता हूँ उसी तरह से आपको फिर फिर जाना है सेटिंग में आपका, और देखिए वो ऐप पर आ गया हूँ और दोबारा क्लियर डाटा करने के बाद फिर लॉगिन करो। इसी तरह से आप कर सकते हो, कई कस्टमरों का आप कर सकते हो। और यहाँ से किसान कोड कॉपी करके फिर अपना किसान tokan_tuhar_hath app पर आओ। इस तरह से आप जितना चाहो उतना लोगों का किसान क्या है, अभी कई लोगों को ये मालूम नहीं है कि किसान कोड कैसे एक तो ऐप के माध्यम से कैसे token हम काटें। देखिए ये याद रखना दोस्तों, ऐप मैनेजमेंट इसे बार बार आपको करना पड़ेगा। क्या कई लोगों को मालूम नहीं है, इसलिए जो जानते हैं उसके पास कई लोग आते रहते हैं बार बार। तो क्या हमारे ऐप में हमने पहले से अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर कर चुके हैं, अपने किसान कोड रजिस्टर कर चुके हैं, तो दूसरा कस्टमर आता है उस समय हमें दिक्कत होता है। तो इसलिए मैं ये वीडियो को बनाया हूँ कि आप एक ही ऐप से कई लोगों का कर सकते हो। तो यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे अच्छा लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। और चलिए, और यही प्रक्रिया को तो आप बार बार दोहराते रहेंगे। तो आज ज़्यादा वीडियो लंबा बहुत हो गया, चलिए हम आज बंद करते हैं। इसी प्रक्रिया को आप बार बार करते रहेंगे एक ही मोबाइल से। चलिए ठीक है, धन्यवाद दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखने के लिए।